लाइक दी वीडियो, सब्सक्राइब दी चैनल और क्रेस्ट बेल आइकन फो लेटेस्ट वीडियो अपडेट हेलो गाइज वेलकम बैक टू माई चैनल मैं हुनी थी और आज मैं आपके लिए बहुत ही अच्छा एक ऐसा ड्रिंक लेके आई हूँ जो सफेद बालों को काला करने में आपकी बहुत मदद करेगा मैंने बहुत सारे हेर पैक, हेर ओयल शेयर किये है अपने चैनल पे साथ ही आज मैं आपके लिए एक बहुत ही नया तरीके का एक ऐसा ड्रिंक लेके आई हूँ जिसको आप पीओगे और morning and night पीना है इसको और पीने के बाद आप देखोगे कि दो से तीन महीने आपको लगतार पीने पड़ेंगे और इससे क्या होगा आपके जो सफेद बाले वो जड़ से काले निकलेंगे यहां पर मैंने दोनों तरह का तिल लिया है आप देख सकते हैं सफेद और काला यहां जहां मैं रहती हो यहां पर इस तरह का काला तिल मिलता है तो अगर आपको डाउट है कि ये तिल नही है तो आप प्लिस देख लीजिए ये तिल ही है क्यूंकि बहुत लोग बाद में बोलते ये तिल नहीं है तो हमारे यहाँ इसी तरह के काले तिल मिलते तो मैं इसी चीज का यूज कर रही हूँ आप चाहे तो किसी एक तिल का भी यूज़ कर सकते हैं या मेरी तरह दोनों तिल का यूज़ कर सकते हैं तिल के अंदर जो होता है बहुत ही ज़ादा कॉपर, कैशियम, फॉस्परोस, आरेन, जिंग, विटामिन बी और मैगनीसियम होता है जो हमारे बालों के लिए बहुत सबक्राइब कर-खरोस हलें पर नंविटे सबाषर केंगे लिए बसबी ऒढ़भा में वुक्त कर दो को मीरचा करनी तो चूटे सबच्ण को पूरे करने के लिए यह मैं सब करके मिलें को कि परईने, लिए न वरिए इस बीस्टको बहुत ही जल्दी सफेद बाल जड़ से काले निकले यह और यह जो सुल्यूशन है यह लाइफ वी सॉलुशन है यह नहीं कि आज दस दिन में चला चाएगा या रे सुल्भानय-दिन में bachelor चाएगा या उप और एक बार कर लो और इसको तो तीन चार महीने लगतार आप रूटीन बना लो कि आपको करना ही करना है तो इस तरह से हमारा जो मिक्षर है रेडी हो गया है इसको आपको स्टोर कर लेना है इतना जो कॉंटिटी जैसे मैंने आपको बताई यह वन वीक के लिए आराम से आपका चल जाएगा अगर आप ए जूज करना हो तो पहला काम मॉनिंग में कीज़े आफ्टर ब्रशिंग यो टीत ब्रश करने के बाद मूद होने के बाद आप काम के लिए कि गरम दूद ले लिजे मतलब गुनगुना दूद होना चाहिए गरम नहीं होना चाहिए हलका सुसुम जिसको बोलते हैं कोसा भी दूद ले लिजे और उसमें आपको एक चमश मिला देना है अगर आपको लगता है कि यह दूद की कौंटिटी आपके लिए ज्यादा है और आप सुबह में नहीं पी सकते हो तो कौंटिटी कम कर दीजे उसे साब से और मिक्शर भी थोड़ा कम कर दीजे तो यह वन फुल एक सबाइस के लिए वन फुल चमश में ले रही हूं आप देख सकते हैं और इसको आपको मिक्स कर लेना है मिक्स करने के बाद आप इसको धिरे-धिरे करके पी लिजे बहुत ही अच्छा हुपा है छी प्रोसेस आपको नाइट में भी करना है खाना खाने के बाद सोने से पहले ये काम कर लीजे और अगर आपको लगता है कि दूद्स फीका है तो शहद या फिर गुड़ आप इसमें आड़ कर सकते हैं छोटे बच्चे को भी आप दे सकते हैं तीन साल से उपर के बच्चों को पराम से दे सकते हैं और क्वांटिटी कम रखेगा और जो मिक्षर हम दो तीन महीने अप लगता है तीजे तभी एक अच्छा खासा रिजल्ट आपके सामने होगा लेकिन ये जो कलर है ना कबसे पहले काले नहीं हो जाते पहले सफेद बाल हलके भूरे होंगे डार भूरे तब काले होंगे और जब ये आएंगे तो फिर दुबारा सफेद आप